भारत माता की जैस्री राम सबागो पड़ाम एवं मद्य प्रदेश की पवित्र धर्ती से वहां के जो मुख्य मंत्र जी शिवरा सिंग चहौन जी जो हमारे अद्देश स्रीमान बंडी संजय जी को जो आशिरवाद देने के लिए पदा रहे है मैं उनको शचचच पड़ाम करता हूँ आज तेलंगाना में साथवा निजाम तो हमारे पूरवजों ने देखा है और वो साथवे निजाम को जुकाने वाला भी एक गुजराती सरदार वल्ला भाई पटेल जी थे और एक आटवे निजाम का रूप लेकर जो हमारे तेलंगाना राज जी के जो मुख्य मंत्री अपने आपको जो आटवा निजाम समझ रहे हैं यह मैं मुख्य मंत्री को कहना चाहूंगा कि आज भारती जनता पार्टी का कोई कारे करता डरने वाला नहीं है आज भारती जनता पार्टी के कारेकरता कोई जुकने वाला नहीं है हमारे अद्देख जी बंडी संजे जी को तुमने जो इनलिगल रूप से जो फेक के सज़ाल के जो तुमने सोचा कि अगर मैं अद्देख्ष को जेल पहुचा दूँगा तो कारेकरता डर जाएंगे तो ये वो कारेकरता डरने वाला नहीं है और हमारे बंडी संजे जी पहली बार जेल यात्रा नहीं करें मित्रो उन्होंने समाज के लिए धर्म के लिए देश के लिए जो वो कुछ नहीं थे तब उसे वो जेल यात्रा करते हैं और ये नववा टैम था हमारे बंडी संजे जी की जेल यात्रा का हम समाज के लिए हम धर्म के लिए जेल जाने को तयार है हम मुख्यमंद्र को कहना चाहे हमारी डिमांड क्या थी जो तुमने जो टीचर्स के प्रति जो तुमने एक जीवो लेकर आवाया जो तुमने गलत जीवो में जो गलत तरीके से जो इंप्लिमेंट किया उसमें चेंजेस के लिए हमारी डिमांड थी लेकिन तुमने भय के कारण के भारते जनता पार्टी आज एक ताखत के रूप में उबर रही है मुनसिपल एलेक्षन में हमने मुकी खाई है भारते जनता पार्टी के कहीं कॉर्परटर जीच चुके है एक दुबा का एलेक्षन आया वहाँ पर उनको हार मिली और एक हुजूराबाद का एलेक्षन आया वहाँ तो उनको जमीन चाटने को मिला है यह सब चीज देखकर उन्होंने सोचा कि आज भारती जनता पार्टी को हम नहीं दबाएंगे तो आने वाले समय में हमारे कुछ दिक्कत होगी तो मैं मुख्य मंत्री को कहना चाहूंगा कि आज जो तुमारा जुम उथा तेलंगा नामे वो जुम सारी जनता देख रही है सारी की सारी जनता देख रही है इसलिए तुमको अच्छे से समादान यानि एक कोट को दस हजार एक को बीस हजार तुमने जी एचमसी एलेक्शन में दिया लेकिन जनता ने तुमारे पैसे कोट ठुकराया और भारते जंता पार्टी को आश्रिवाद दिया उसी प्रकार से दो विधान सभा के चुनावाएं वो विधान सभा चुनों में भी तुमने पचास पचास हजार रुपे एक-एक वोड को दिया वो समय पर भी जंता ने तुमारे पैसों को ठुकराया और भारते जंता पाटी को आश्रिवात देकर एक थायक पहले था आज तीन विधायक है यानि ट्रिबुलार जो हमारे बंडी संजे जी का नारा था कि ट्रिबुलार ये आर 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 तुम्हें विधान सबा में धूल चटाएगा ये हमारे संजे जी का नारा था और मैं मुख्य मंत्री को कहना चाहूंगा जेल कोई हमारे इले नहीं बात नहीं है जब कॉंगरेस की सरकार्टी वो समय पर भी तुमने कहीं कारे करतों को भारते जंता पाटी के कारे करतों को फेक एसस जाल के जेल को पहुँचाया मेरो पर दो फेक मडर के साल के तुम लोगों ने जेल को पहुँचाया लेकिन हम डेरे नहीं आगे बढ़ते गए ये जो हमारे बंडी संजे जी है ना एक नाम नहीं एक शक्ती है शक्ती को कोई नहीं रोक सकता शक्ती को जितना रोकने का प्रेतन करोगे उतनी शक्ती आगे बढ़ेगी ये मैं कहना चाहूंगा आने वाले समय में भारती जंता पार्टी की सरकार ते लंगाना में बन रही है क्योंकि मुख्य मंत्री की एक आदत है कि वे बार बार सर्वे करवाता है हर सर्वे में मुख्य मंत्री डॉन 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 हर सर्वे में तो ये सर्वे में देखा कि मैं डॉन हो रहा हूं तो जिस कारण डॉन हो रहा हूं वो है भारते जनता पार्टी का अदेख्ष बंडी संजे चलो इनको हम जेल को पचाएंगे लेकिन मुख्य मंतरी ये बात ध्यान रखना कि आज तेलंगाना की जनता का आशिरवाद बंडी संजे जी को पर है तुमने सिर्फ दो दिन के लिए बंडी संजे जी को जेल में डाला आज देखो के भारत का हर वो बड़ा नेता भारत का हर वो मुख्य मंतरी भारत का हर वो पूरू मंतरी बंडी संजय जी को आश्रवाद देने लिके पदारे है मुए मुख्या मंत्र को कहना चाहूंगा कि हम से जो टकराएगा मिट्टी में मिल जाएगा ये वो भारते जंता पार्टी की सरकार बनने वाली है तो लंगाना में आप सब चाहते हैं ना तो आप सब से चाहूंगा के बगवान से हमें प्रातना करना है के बंडी संजय जी को इतनी ताख़ दे इतनी ताख़ दे के इंके सामने कोई भी दुष्मना है वो चकना शूर हो जाए धन्यवाद भारत मता की देचे से अंडर कोवीड रूस पाट इंचाले